देश के कई राज्यों में ठंड, कोहरा और बारिश का सिलसिला जारी है। राजस्थान, यूपी, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में मौसम ने करवट ली है। अधिकतर राज्यों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश देखने को मिली। मौसम विभाग ने उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में 2 दिन भारी बर्फबारी की संभावनाएं जताई हैं, जबकि दिल्ली में सर्द हवाओं के बीच आज बारिश का अनुमान जताया है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इधर जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी देखने को मिल रही है। मौसम विभाग का कहना है कि इन दोनों ही राज्यों में भारी बर्फबारी की संभावना है। कई राज्यों में जहां बारिश और बर्फबारी का असर अब राजस्थान के मौसम पर भी नजर आ रहा है। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से और उत्तर से आ रही सर्द हवाओं ने फिर से ठिठुरन बढ़ा दी है। प्रदेश के कई जिलों में हुई रिमझिम बारिश ने लोगों को आज सुबह घर में छुपने पर विवश कर दिया। मौसम केंद्र जयपुर ने प्रदेश के 15 जिलों में हल्की बारिश होने और कुछ इलाकों में ओले गिरने की चेतावनी दी है। जयपुर सहित प्रदेश के जोधपुर, भीलवाड़ा, बूंदी और श्रीगंगानगर जिले के कुछ इलाकों में देर रात से लेकर सुबह तक हल्की बौछारें गिरी। जयपुर में बौछारें गिरने पर सुबह मौसम सर्द रहा, तो वहीं बादल छाए रहने पर सूर्यदेव भी बादलों की ओट में छिपकर खामोश रहे और धूप नहीं खिलने पर सर्द मौसम का एहसास लोगों को हुआ है। तो पूरे देश भर में मौसम का अलग अलग मिजाज देखने को मिल रहा है। पहाड़ी क्षेत्रों में जहां लगातार भारी बर्फबारी देखने को मिल रही है, उसका असर यहां मैदानी इलाकों में राजस्थान सहित कई राज्यों में बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। पश्चिमी विक्षोभ जो सक्रिय हुआ है, उसी का असर है कि लगातार बारिश का दौर देखने को मिल रहा है। गुलाबी नगरी जयपुर और पूरे राज्य की अगर हम बात करें तो बारिश के चलते जो रिमझिम बारिश हुई है, एक बार फिर से सर्दी का असर बढ़ गया है।
Sri Lanka, it's a very, very, very fantastic experience because we never had this kind of experience. We have seen this experience from the films. This is a real experience I got.
Milani De Silva. I'm from Sri Lanka and my very first snow experience in India. This is very fantastic <laughs> moment. I think due to extreme weather we can't go upper part. We stopped our bus here and just <laughs> came here for this experience.
बहुत दिख रहा है मुझे, मोस्टली साउथ के, पंजाब के, and the people enjoying so well. तो हमें भी ऐसा देख के बहुत अच्छा लग रहा है। लोकल्स हमारे काफ़ी खुश हैं क्योंकि बर्फ़ के लिए तो आपको पता स्नो चाहिए होती है, तो हमें भी इसका बेनिफिट है। मतलब लुक एट the view, इतना सुंदर नज़ारा आपको कहाँ मिलेगा। मतलब ये फॉरेन कंट्री से भी ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत दिख रहा है, जैसे हम अपनी नज़रों से अगर हम देखें तो खूबसूरती तो आप देख ही सकते हैं कैसी दिख रही है। And just the weather is too good.
तो देखिए सर, ये तो बर्फ़ तो काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि हमारे किसान भाई हैं वो काफ़ी लंबे समय से इस बर्फ़ का वेट कर रहे थे। तो बर्फ़ के आने से हमें भी बहुत खुशी और उनको सबसे ज़्यादा खुशी है क्योंकि बर्फ़ की खेती के लिए और बाकी फ्रूट जैसे आड़ू हो गए, पलम हो गए, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो हमें भी देखिए ये बहुत खुशी हो रही है। हमारे किसान भाइयों को भी बेस्ट ऑफ लक आगे के लिए। अगर हम टूरिज़्म की बात करें तो मनाली में टूरिज़्म काफ़ी बढ़ गया है, बाहर के लोग हमें काफ़ी देखने को मिल रहे हैं, तो अच्छा माहौल यहाँ पे दिख रहा है। टूरिस्ट हम देख सकते हैं कि मनाली में आकर काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं बर्फ़बारी को।
इससे फ़ायदा क्या होगा?
इससे फ़ायदा ये है कि अच्छा व्यवसाय मिल रहा है।
हाँ।
हमारे स्नोफॉल के कारण हमारे जो व्यापारी लोग हैं यहाँ के लोकल्स हैं, उनको काफ़ी बेनिफिट्स हो रहा है। आप देख सकते हैं टूरिस्ट के आने से उन्हें भी काफ़ी फ़ायदा हो रहा है।